नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
नमस्कार, मैं हूं अनिल पांडे। SW 24 news के खास कार्यक्रम, आपके पसंदीदा कार्यक्रम नेताजी हाजिर हो में आप सभी दर्शकों का हम स्वागत करते हैं। नेताजी हाजिर हो कार्यक्रम के विशेष एपिसोड khargone मेडिकल कॉलेज का सच में आज के कार्यक्रम में उपस्थित मेहमानों का सबसे पहले हम आपसे परिचय करवा देते हैं। हमारे बीच उपस्थित हैं Kailash ji Agarwal, chamber of commerce के अध्यक्ष और खरगोन जिले के विकास से नज़दीकी से जुड़ा हुआ व्यक्तित्व है उनका। हमारे बीच हमारे दूसरे मेहमान के रूप में उपस्थित हैं परसराम जी चौहान, जो कि विजयलक्ष्मी हॉस्पिटल के डायरेक्टर हैं और साथ ही भारतीय जनता पार्टी के पूर्व जिलाध्यक्ष भी हैं। इस क्षेत्र की जो भी उथल पुथल रही हैं, इस क्षेत्र में जो कुछ भी नया हो रहा है नया या नया होगा, उन चीज़ों से काफ़ी नज़दीक से ये भी जुड़े रहे हैं और उसकी जानकारी रखते हैं। इसीलिए आज के कार्यक्रम में हम इन दोनों अतिथियों को हमने आमंत्रित किया है ताकि खरगोन शहर की जनता खरगोन शहर में स्थापित होने वाले संभावित मेडिकल कॉलेज की के सच को जान पाए। कैलाश जी, मैं आपसे यही पूछना चाहता हूँ, सबसे पहले तो आपका स्वागत है स्टूडियो में, और आप इस खरगोन जिले में जो भी निर्माण हुआ, विकास कार्य हुआ, पूर्व उप मुख्यमंत्री सुभाष यादव के काफ़ी नज़दीकी रहे हैं और जो भी विकास हुआ है, बड़ा हो या छोटे स्तर पे हो, उस विकास के आप साक्षी रहे हैं। आप ये नहीं मानते हैं कि जिस स्थिति में इस क्षेत्र का, खरगोन विधानसभा का या जिला मुख्यालय का विकास होना था, वो समुचित विकास नहीं हो पाया?
यह सही है कि जितना होना था वो नहीं हो पाया, लेकिन यह भी सही है कि जो कुछ हुआ है वो केवल सुभाष भाई की वजह से ही हुआ है। उसके पहले जितने भी विधायक और सांसद आए और उसके बाद जो भी विधायक सांसद हैं, उनका विज़न वो नहीं है जो जनहित का हो। इसलिए वर्तमान का जो जो भी आपको लगता है उसमें सुभाष भाई की महत्वपूर्ण भूमिका है।
लेकिन जो समुचित विकास होना चाहिए था, एक अभी चर्चाएं जो चल रही हैं खरगोन मेडिकल कॉलेज स्थापना को लेके, उसमें बार बार ये प्रश्न उठाया जा रहा है कि खरगोन जिला मुख्यालय की क्या पहचान, नवग्रह मंदिर के अलावा ऐसा कौन सा यहाँ पे कोई औद्योगिक प्रतिष्ठान है, कोई शैक्षणिक केंद्र है या ऐसा कोई पर्यटन स्थल है जिसको लेकर के खरगोन शहर को प्रदेश या देश के मानचित्र पर पहचाना जा सके। अभी तक वो पहचान बनी नहीं पाई। ये देखा गया कि ज़्यादातर काफ़ी कुछ ऐसी चीज़ें रही जो निर्वाचित जो भी प्रतिनिधि रहे वो अपने क्षेत्रों तक ले जाते रहे, इसलिए जिला मुख्यालय को वो स्वरूप या वो प्रसिद्धि मिली नहीं पाई जो उसको मिलना चाहिए। आज भी यहाँ रोजगार को लेकर के देखा जाए तो शून्य वाली स्थिति है।
आप यह बात बिल्कुल सच कह रहे हैं कि रोजगार और उद्योग दोनों के संबंध में यहाँ पर कोई कार्य नहीं हुआ और जो उद्योग यहाँ शुरू हो सकते थे, मध्यप्रदेश का जो 25 लाख गठान कपास का उत्पादन है उसमें 50% खरगोन का है। यदि इतना उत्पादन होने के बावजूद यहाँ पर उद्योग नहीं है तो उसका कारण विज़न की कमी है। मैंने कई बार इन बातों को जनप्रतिनिधियों के सामने उठाया कि केंद्र शासन की योजनाएं हैं कि उसमें टेक्सटाइल पार्क के नाम से वो 70% सब्सिडी केंद्र देती है और 30% अगर हम राज्य शासन दे तो एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो सकता है। और कच्चा माल अगर यहाँ उपलब्ध है, कपास उपलब्ध है, तो कपास से जुड़े हुए उद्योग भारी मात्रा में आ सकते हैं। यहाँ पर जो एजुकेशन है उसमें भी पॉलिटेक्निक है, आईटीआई है और कपास से जुड़े हुए अगर हम रेडीमेड गारमेंट के संबंध में भी बात करें तो बहुत सारे बच्चे और बच्चियाँ जो इसके एजुकेशन लेके खरगोन में मिल सकते हैं। इसकी एक केंद्र शासन की अभी वो योजना चल रही है, उसका नाम है स्फूर्त, और उसके अंदर 90% की सब्सिडी है। यदि आप 500 लोगों को रोजगार देते हो तो आप 5 करोड़ तक की यह स्कीम जिसमें 90% सब्सिडी मिल सकती है। ये प्रश्न ये है कि यहाँ पर जो विज़न है, एक तो जानकारी का अभाव, दूसरा उत्साह की कमी, तीसरा जनप्रतिनिधि उनकी जो दृष्टिकोण है, इच्छा शक्ति की वो सबसे ज़्यादा कमी है और वो दोनों पार्टियों की नेताओं में कमी है।
इच्छा शक्ति भी कमजोर
और इसी वजह से जो जनता ने नाराज़ होकर बीजेपी को खरगोन ज़िले से विदा किया, उसका कारण भी यही है कि वो जनता की आवश्यकताओं को, उनकी महत्वाकांक्षाओं को, उनकी डेवलपमेंट को समझा ही नहीं और वे केवल अपनी मस्ती में रहते थे और अपनी मस्ती के हिसाब से काम करते थे। उन्होंने ये सोचा ही नहीं, जैसा सुभाष यादव सोचते थे कि मेरे यहाँ क्या हो रहा है, क्या हो सकता है, क्या मैं बढ़ा सकता हूँ, क्या कर सकता हूँ, उसके लिए वो चिंतन करते थे, मनन करते थे, सलाह लेते थे, लेकिन यह सब चीज़ों की वर्तमान में बहुत कमी है।
कैलाश जी, आपने बड़ी साफगोई से स्वीकार करा कि कोई भी जनप्रतिनिधि बैठे हैं उन लोगों ने अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति नहीं दिखाई इस इस जिला मुख्यालय के विकास को लेकर के, और ये सच भी है। मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर भी बार बार यही सवाल सामने आ रहा है कि तीसरी बार स्वीकृति मिली है, उसके बाद भी ये मेडिकल कॉलेज खरगोन जिला मुख्यालय पर स्थापित होगी, यहाँ संचालित होगी, इसमें अभी संशय बना हुआ है। परसराम जी, आप भी इस क्षेत्र से पूरी तरह परिचित हैं, ज़मीनी कार्यकर्ता नेता रहे हैं आप, और आज भी आप उन ज़मीन से जुड़े हुए लोगों के बीच जाते हैं। आप खुद ही सोचिए कि आज खरगोन जिला मुख्यालय जो है अपनी एक पहचान को तरस रहा है। इस क्षेत्र में पक्ष और विपक्ष के शीर्ष नेता आए हैं, आदिवासी बहुल क्षेत्र है, आसपास बड़ी संख्या में आदिवासी हैं और ये जिला ही आदिवासी जिले के नाम से जाना जाता है। क्या कारण रहे कि उसके बाद भी उन नेताओं की दृढ़ दृष्टि इस क्षेत्र के विकास पर नहीं हुई? जिला मुख्यालय मात्र जिला मुख्यालय नाम को रह गया, ना कृषि महाविद्यालय, ना जिला न्यायालय, ना रेल, ना कुछ नहीं, हर चीज़ों के यहाँ पर सिर्फ सपने दिखाए गए, वो सपने कभी पूरे नहीं हो पाए, वो चाहे पक्ष हो विपक्ष हो। ऐसा क्यों?
वास्तव में आप जो कह रहे हैं बिल्कुल सही है। खरगोन जिला मुख्यालय और संसदीय क्षेत्र का मुख्यालय होने के बाद में भी हमारा इस क्षेत्र की जनता का दुर्भाग्य कह लीजिए, हमारा दुर्भाग्य कह लीजिए कि यह क्षेत्र हमेशा राजनीति का शिकार होता है। यहाँ पर राजनीति करने वाले, एक तो हम सब जानते हैं कि जिला मुख्यालय से जुड़ा हुआ के अलावा बाहर के नेता यहाँ पर कहीं अभी तक के जो सांसद का अपन रिकॉर्ड देख लें, वो सारे बाहर के रहे हैं अभी तक। और मेरे बड़े भाई आदरणीय कैलाश जी ने जैसा सुभाष जी का नाम लिया, तो वहाँ से सब श्रृंखला अपन चालू करते हैं। विकास हुआ है मध्यप्रदेश में और खरगोन ज़िले में भी विकास हुआ है। बाकी जिला मुख्यालय पे लेकर और जिला मुख्यालय, ये हमारा बड़ा सौभाग्य का विषय है कि खरगोन बिल्कुल मुख्यालय हमारा चारों ज़िले का सेंटर पॉइंट भी होता है। हमारे नौ विकास खंड है और उन नौ विकास खंडों की धुरी खरगोन मुख्यालय है। अब जब जब भी यहाँ विकास वाली बात आई, सबसे पहले इंजीनियरिंग कॉलेज खोला तो हमारे जो विकास के पुरोधा कहलाते हैं माननीय स्वर्गीय सुभाष जी यादव, वो बोरावा में उन्होंने अपने जो निवास स्थान है वहाँ पर खोला। क्या कारण था कि उन्होंने वहाँ खोला? क्योंकि कहीं न कहीं उनका अपना निजी जो वहाँ का खोलने का अपना स्वार्थ कह लें, या क्योंकि अगर वो यहाँ इंजीनियरिंग कॉलेज खरगोन में खुलता तो बच्चों को जो तीस किलोमीटर यहाँ से जो यहाँ का रहने का साधन और सारा यहाँ जिला मुख्यालय का जो लाभ मिलता वो मिलता।
उसके बाद हम
मैं रोकना चाहूँगा, प्रारंभिक तौर पे जब ये इंजीनियरिंग कॉलेज खुला था तब काफ़ी विवादास्पद चीज़ें भी हुई, कई परेशानियाँ वहाँ जो स्टूडेंट पढ़ने आ रहे थे, उनके पेरेंट्स जो मिलने आते थे उनको यहाँ से वहाँ तक का जो आवागमन है वो सुलभ नहीं हो पाता था। दिक्कतें तो शुरू में भी थी, लेकिन अब आने आते समय धीरे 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 वो सुगम हो गई हैं।
अब हो गए नहीं, ये बात भी सही है। और वो एक बहुत बड़ी अच्छा कॉलेज प्रदेश में उसका नाम भी हुआ। सुभाष जी यादव ने वास्तव में खरगोन ज़िले का निमाड़ का विकास में उनकी बहुत बड़ी भूमिका ये मानता हूँ। पर मैं ये कह रहा हूँ कि जिला मुख्यालय का जो हमारा जो दुर्भाग्य है, अब उसके बाद जैसे ही अब अगर अपन मेडिकल कॉलेज की अगर बात करें तो वास्तव में ये हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार, हमारी पार्टी की जो एक नीति थी कि हर संसदीय क्षेत्र में हम एक मेडिकल कॉलेज खोलेंगे, उसी के तारतम्य में केंद्र की सरकार ने जब खरगोन ज़िले का नाम हमारा आया और जब यहाँ कॉलेज खोलने का जब मौका आया तो दुर्भाग्य से उस समय हमारी सरकार नहीं थी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार हटकर और कांग्रेस की सरकार जब बनी थी और उस समय उस तत्कालीन उसकी शिक्षा मंत्री थी, उन्होंने और जिला प्रशासन ने इस खरगोन ज़िले की जनता के साथ उनके खिलवाड़ करते हुए और जिस ढंग से खरगोन में जिला मुख्यालय को यहाँ से प्रस्ताव जाना था खरगोन में खुलने के लिए, वो नहीं जाकर दुर्भाग्यवश उन्होंने महेश्वर का नाम रखा। महेश्वर के बाद ज़मीन नहीं वहाँ पर थी तो मल्लेश्वर में ज़मीन थी तो मल्लेश्वर में हुई। अब ये जो जिस प्रकार से उस समय जो काम हुआ है, ये वास्तव में इस खरगोन ज़िले की जनता के साथ में बड़ा एक तरह से दुर्भाग्य कर लिया कि जनता की जनहित कोई की सरकार की जो भी योजना होती है, हम मेडिकल कॉलेज की अगर अपन बात करें तो 400 करोड़ तीन सौ पैंसठ करोड़ की योजना है, इसका लाभ ज़्यादा लोगों को मिले इसके लिए यह था कि जिला मुख्यालय पे खुलता तो आज हमारा आदिवासी क्षेत्र जो कहलाता है भगवानपुरा झिरनिया, ये यहाँ से पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस किलोमीटर दूर पर ये स्थान है। और वहाँ से चूँकि मैं अस्पताल के व्यवसाय से जुड़ा हूँ, मेरे को मालूम है कि भगवानपुरा का सीरियस पेशेंट जब खरगोन आता है और यहाँ उसको अगर प्रॉपर इलाज मिल जाता है, कई बार ऐसा होता है उसको यहाँ से खरगोन में पूरा प्रॉपर इलाज नहीं मिलता, उसको इंदौर भेजते हैं, रेफ़र करना पड़ता है। और जब वो जाता है तो उसका पचास डेढ़ सौ किलोमीटर जाने के बीच में वो मरीज को पूरी मेडिकल सुविधा नहीं मिल पाती है। ये सब चीज़ें होने के बाद में भी जब यहाँ मेडिकल कॉलेज का प्रस्ताव आया तो खरगोन में खुलना था, उसके बजाय महेश्वर में खुला। ये वास्तव में इस खरगोन ज़िले की जनता का, हम सब लोगों के दुर्भाग्य है। ये राजनीति के शिकार हम होते हो रहे हैं, विकास हो रहा है भारतीय जनता पार्टी, और जब कोई जनता की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करता है तो उसको उसका फल भी मिलता है। अब हम आज देख रहे हैं कि जो स्वीकृत कॉलेज था वो दुर्भाग्य से आज कैंसिल होकर और वो पेंडिंग स्थिति में है। वो कॉलेज खुलना था जिला मुख्यालय पर, अगर जिला मुख्यालय पर खुलता तो मैं समझता हूँ कि ये बजट में इस साल वो पास हो जाता और हम अभी कॉलेज की शुरुआती उसके विकास की अपन उसकी देखने को हमको मिलता। पर मेरा ये आज ये कहना है कि हम, हमारी सरकार जब से आई है, शिवराज जी चौहान ने हर ज़िले में अपना दृष्टिकोण रखा है और उन्होंने और केंद्र की सरकार की जो भावना है उस हिसाब से मेरी और हम सब हमारे वरिष्ठ नेताओं की, हमारे सांसद जी की, सांसद जी के सामने भी जब मुद्दा गया तो उन्होंने ये कहा कि हम खरगोन जिला मुख्यालय में ये मेडिकल कॉलेज खोले, इसके लिए भरसक प्रयास करेंगे। और मैं व्यक्तिगत तौर पर चूँकि संगठन से जुड़ा हुआ हूँ, मैं जिले का अध्यक्ष भी रहा हूँ, मेरा ऐसा मानना है कि खरगोन जिला मुख्यालय में ये खुलेगा। खरगोन में मेडिकल कॉलेज खुलने से बहुत सारे विकास के नए आयाम हमारे इस जिला मुख्यालय को और यहाँ के लोगों को उसका लाभ मिलेगा, व्यवसाय बढ़ेगा। व्यवसाय के रूप में जैसे कैलाश भाई यहाँ बैठे हैं, अगर ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट खरगोन मुख्यालय में खुलता है तो उसका कई तरह के 400-500 छात्र यहाँ पे रहेंगे, कई हमारे जो मेडिकल कॉलेज से डॉक्टर्स जो यहाँ पे आएंगे, जो एकेडमिक के लोग वो यहाँ पे रहेंगे। तो इसका जो विकास होगा खरगोन जिला मुख्यालय का, वो अपने आप में बहुत बड़ी बात होगी। और खरगोन का विकास में हम सब मिलकर राजनीति के बजाय हर नेता ने, हर सांसद ने, हर विधायक ने सोचना चाहिए कि इस सरकारी सुविधा से कितने लोगों को लाभ होता है, अधिक से अधिक लोगों को कितना लाभ मिलेगा।
बीच में रोकना चाहूँगा, बहुत ही अच्छी बात कही आपने कि अगर जिला मुख्यालय पे मेडिकल कॉलेज खुलता है तो ये पूरे ज़िले का केंद्र केंद्र है, सेंट्रलाइज है, समान दूरी पर स्थित है। इससे आसपास के जो आदिवासी क्षेत्र है उनको भी काफ़ी लाभ मिलेगा। देखिए, जब भी चुनाव होते हैं या कोई ऐसा अवसर आता है जब राजनीतिक दलों को एक संख्या की बल की ज़रूरत होती है, वोटों की ज़रूरत होती है, तो वो इन आदिवासियों को गोदी में बिठा लेते हैं और वो प्यार देते हैं कि इसको देखकर लगता है कि इनके सगे यही हैं, वो कोई भी राजनीतिक दल हो। लेकिन जब चुनाव निकल जाता है तो उनको फिर से ये बताना पड़ता है कि साहब ये क्षेत्र आदिवासी बहुल है, यहाँ के आदिवासी इलाज को तरस रहे हैं, यहाँ के आदिवासियों को प्रॉपर मेडिकल सुविधा नहीं मिल पा रही, दवाई नहीं मिल पा रही। कोरोना के कारण इस ज़िले में काफ़ी मौतें हुई हैं। कई ऑफिशियल जो आंकड़े हैं उनको अगर देखा जाए तो ठीक है, लेकिन अनाफियल अना अनऑफिशियल और जो चर्चा में है उन चर्चाओं को देखा जाए तो यहाँ कई सौ मौतें हुई हैं। उस स्थिति में क्या ये पक्ष हो या विपक्ष हो, वो सत्ता में आज शिवराज जी बैठे हैं, इसके पहले कांग्रेस भी बैठी। मैं दोनों पे ये एक समान आरोप है दोनों पे यहाँ के क्षेत्र की जनता का कि सिर्फ और सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए यूज़ किया गया। कभी भी इस आदिवासी क्षेत्र को, इस आदिवासी क्षेत्र में रहने वाले गरीब आदिवासियों की परेशानियों को समझा नहीं गया। आप सोच खुद ही सोचिए, इतना जो भी ये विवाद खड़ा हो रहा है इस समय, मुख्यमंत्री जब उज्जैन मेडिकल कॉलेज का भूमि पूजन कर सकते हैं तो खरगोन जिला मुख्यालय पर कॉलेज की घोषणा करने में उनको क्या आपत्ति है, जो कि राज्य सरकार का विषय है।
अभी कुछ बिगड़ा नहीं है। हमारी केंद्र सरकार की जो योजना के अनुसार एक संसदीय क्षेत्र में एक मेडिकल कॉलेज और जिला मुख्यालय पर
और परसराम जी, शिवराज जी से आपके व्यक्तिगत भी बहुत अच्छे संबंध है, पूरे क्षेत्र को पता है, तो क्यों ना आप ये बात उनके सामने रखें।
बिल्कुल, हम पूरा संगठन इस बात पे लेकर सब एकमत है। हम लोगों ने विचार भी किया है, हमारे जिलाध्यक्ष से मैंने कहा है कि हम शीघ्र ही एक प्रतिनिधिमंडल के रूप में जिला हमारे जो चिकित्सा शिक्षा मंत्री है माननीय विश्वास सारंग जी और मुख्यमंत्री जी से हम शीघ्र ही जैसे ही कोरोना का संकट समाप्त होता है, लॉकडाउन खुलता है, हम लोग जाएंगे, उनसे बात करेंगे। और यह 101% मान के चलिए कि हमारी पूरी ताकत, हमारा पूरा प्रयास ये होगा कि खरगोन में ही मेडिकल कॉलेज खुले और अनिवार्य रूप से खुलेगा। जब घोषणा हुई है, पर घोषणा होने के बाद जिस प्रकार राजनीति का शिकार मेडिकल कॉलेज हो गया है, हम लोग सब इससे चिंतित हैं और हमारा पूरा प्रयास होगा। और ये मान के चलिए शिवराज जी चौहान जो कि विकास के जो पुरोधा मध्यप्रदेश में उन्होंने हर ज़िलों को समान दृष्टि से देखा है, हम लोगों की बात मानकर हमको पूरा विश्वास है कि खरगोन जिला मुख्यालय पे हम शीघ्र ही शीघ्र अगले बजट में हमारा ये मेडिकल कॉलेज खुलने का हमारा प्रयास। इसमें हमारे सभी कांग्रेस के जो विधायक हैं उनमें से अधिकांश विधायक भी ये चाहते हैं कि खरगोन में खुले। हमारे सांसद महोदय जी भी, उन्होंने जिस प्रकार से जो अभी भ्रम की स्थिति पैदा हुई उसके बाद उन्होंने भी स्पष्ट किया है कि जिला मुख्यालय में पहला कॉलेज खुलेगा खरगोन में, उसके बाद बाकी ज़िले में बड़वानी में जैसा उसके लिए वो प्रयास करेंगे। पर हम सब लोग, हमारा ये पूरा दावा है कि मेडिकल कॉलेज खरगोन जिला मुख्यालय पर खुलेगा और पूरी ताकत के साथ खुलेगा। रहा सवाल, क्योंकि अभी जिस प्रकार से कोरोना बीमारी ने वास्तव में जो हर ज़िले में हर जगह पे जिस प्रकार की स्वास्थ्य सेवाएं गड़बड़ा हुई और जितने लोग कोरोना से पीड़ित हुए उनके इलाज में जो समस्याएं जो पैदा हुई, वो वास्तव में अगर मेडिकल कॉलेज यहाँ पर अगर होता तो वास्तव में इसको हमको उसका बहुत बड़ा लाभ खरगोन ज़िले के लोगों को मिलता। पर हमारा ये दुर्भाग्य रहा कि ये जो राजनीति का शिकार जो हो गया है मेडिकल कॉलेज, अब हमारा प्रयास होगा कि आगे अब जैसे जैसे कोरोना की लहर कम होते हुए और ये जो कोरोना से काल समाप्त हो रहा है और आगे जब विकास की जब बातें चलेगी तो सबसे पहला हमारा प्रयास होगा कि खरगोन जिला मुख्यालय में मेडिकल कॉलेज खुले। इसके लिए पूरी ताकत के साथ हम लड़ेंगे, हमारे वरिष्ठ नेताओं से सामने जाएंगे और उनसे हम बात करेंगे। और ये बिल्कुल सही है कि खरगोन जिला मुख्यालय में खुलने से ही इस मेडिकल कॉलेज का खरगोन जिले को लाभ मिलेगा।
परसराम जी, आपने जो जो भी बातें यहाँ पर करी, एक आपने विश्वास दिलाया, इस आपकी सारी बातों को सुनकर हमारे दर्शकों के मन में ये शांति मिली होगी, ये विश्वास बना होगा कि खरगोन जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज स्थापना के दिन दूर नहीं है। और अगर आप जैसे लोग जो कि इन चीज़ें, इन पूरे हालात को समझते हैं, जो चिकित्सा क्षेत्र से जुड़े हैं, चिकित्सा शिक्षा क्षेत्र से जुड़े हैं, आप एक नर्सिंग कॉलेज के भी डायरेक्टर हैं, तो आप उन सारी चीज़ों को समझते हैं कि इन, इन मेडिकल कॉलेज के आने से इस क्षेत्र को स्वास्थ्य तकनीकी रूप से कितनी सुविधाएं मिल सकेगी।
और अगर आप जाते हैं और ये विश्वास जनता का जो आप पे बना हुआ है इसको पूरा करते हैं तो ये बहुत ही प्रसन्नता की बात रहेगी, बहुत सराहना की बात रहेगी और वही चीज़ें हैं जो जनता चाहती है। अभी हमारे बीच चेम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट कैलाश अग्रवाल जी भी उपस्थित हैं और परसराम जी भी उपस्थित हैं। हम ब्रेक के बाद उनसे इस क्षेत्र के डेवलपमेंट को लेकर के, मेडिकल कॉलेज में हो रही जो भी आगे स्थापना को लेकर कार्रवाई है उसके डेवलपमेंट को लेकर चर्चा करेंगे। फिलहाल वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, कहीं जाइएगा नहीं, देखते रहिए S W S W twenty four news Madhya Pradesh.
नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
ब्रेक के बाद आप सभी दर्शकों का पुनः स्वागत है। आप देख रहे हैं नेताजी हाजिर हो के विशेष कार्यक्रम खरगोन में मेडिकल कॉलेज का सच। इस विषय पर बातचीत करने के लिए, जनता के सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ उपस्थित हैं चेंबर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट कैलाश अग्रवाल जी, हमारे बीच उपस्थित हैं पूर्व जिला अध्यक्ष भाजपा परसराम जी चौहान। हम बात कर रहे थे खरगोन शहर के डेवलपमेंट को लेकर, जिला मुख्यालय के डेवलपमेंट को लेकर और इसकी पहचान को लेकर के। कैलाश जी, आप चेंबर ऑफ कॉमर्स से लंबे समय से जुड़े हैं और इस क्षेत्र की व्यापारिक गतिविधियों के एक तरह से केंद्र भी रहे हैं। कॉटन के क्षेत्र में, जो कि पूरे भारत में कॉटन के नाम से खरगोन का नाम है, लेकिन आज यहाँ कॉटन की भी हम बात करें तो कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ। जैसा कि आपने बताया कि यहाँ पे काफ़ी कुछ हो सकता था, एक मजबूत इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो सकता था जो कॉटन को लेकर के यहाँ बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ को डालता, बहुत सारे रोजगार पनपते, नहीं हो सका। आज हम यातायात की बात देखें तो वो भी सुलभ नहीं है। रेलवे का सपना मैंने जैसे कि आपको बताया, हम बरसों दशकों से देखते आ रहे हैं, जो कि आज भी एक सपना ही बना हुआ है। मेडिकल कॉलेज को लेकर के आपने सुना होगा कि एक संघर्ष समिति तैयार हो रही है। सोशल मीडिया पे एक बड़ा जन आंदोलन खड़ा हुआ है खरगोन में मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर, लेकिन अभी भी जो ठोस तरीका होना चाहिए आगे बढ़ने का, इसके लिए एक सकारात्मक पहल करने का, वो कुछ कमी है उसमें। तो आपकी क्या राय है उन लोगों को, क्योंकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा संख्या युवाओं की है और वो युवा जोश से भरे हुए हैं, कुछ कर गुजरने को तैयार है और निसंदेह यह आंदोलन बड़ा व्यापक रूप लेते जा रहा है। इस स्थिति में इस आंदोलन को संगठित और सु सुशासन के साथ संचालित करने के लिए क्या क्या होना चाहिए जिससे हमारी मांगे भी मंजूर हो सके?
देखिए, सबसे पहले तो यह है कि मेडिकल कॉलेज की यह योजना केंद्र शासन की है और केंद्र शासन में बीजेपी का शासन है, इसलिए बीजेपी के स्थानीय नेताओं की और पदाधिकारियों की जवाबदारी सबसे ज़्यादा होती है।
जिस स्थिति में मेडिकल कॉलेज वर्तमान में है कि सैंक्शन हुआ, पेमेंट सैंक्शन हुआ, केंद्र से सैंक्शन हुआ, फिर राज्य से नहीं हुआ, फिर महेश्वर चला गया, फिर मंडलेश्वर चला गया, इन सब के बीच में भी जो चीज़ आज आप देख रहे हैं या आप पीछे से उसको इधर उधर खींचने का अगर प्रयास करते हैं, उस खींचातानी में वास्तविक में जो खरगोन ज़िले को मिलना चाहिए था वह नहीं मिला और वो मुरैना चला गया। हमारा जनता का सोच ये है कि यहाँ पर लड़के लड़कियाँ बहुत इंटेलिजेंट हैं। मैं मेडिकल के संबंध में मेरी बहन जो है वो मेरिट में थी, लेकिन पिताजी ने उनको इंदौर भेजने के लिए तैयार नहीं थे करके वो मेडिकल नहीं कर पाई, जबकि वो मेरिट में थी। तो इस प्रकार से कई बच्चे जो बहुत इंटेलिजेंट हैं लेकिन उनको अवसर नहीं मिले। तो हमको उस चीज़ को देखना चाहिए। एक चीज़ ये, दूसरी चीज़ ये कि डाटा जो है कि ज़िले में यदि आप अन्य तहसील में इसको रखना चाहते हैं, यदि मैं महेश्वर सामने, खरगोन के सामने महेश्वर खड़ा है, तो महेश्वर में प्रतिदिन कितने मरीज, आसपास के मंडलेश्वर के भी मिला लो और दोनों मिला लो और खरगोन के मरीज देखो। खरगोन का इंफ्रास्ट्रक्चर वर्तमान में देखो आप, हॉस्पिटल 300-400 बेड का हॉस्पिटल वर्तमान में है, अभी 400 का कोरोना का इलाज कर रहा है कंप्लीटली। तो हमको ये नए सिरे से इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा नहीं करना होगा और बाकी चीज़ें यहाँ पर रहना है तो एजुकेशन से लेकर तो बाकी सारी सुविधाएं, इंफ्रास्ट्रक्चर अन्य तहसीलों से कहीं बेहतर है। जनसंख्या का भी गिने तो खरगोन मुख्यालय का जनसंख्या अन्य तहसीलों से ज़्यादा है, कहीं ज़्यादा है। और किसी भी चीज़ को, जैसे अगर हम हम उद्योग की बात करें कि कोई बड़ा उद्योग यहाँ शुरू करें, मैं इसका एक उदाहरण और देना चाहूँगा कि एनकाप से एक बहुत बड़ा उद्योग डाला था और वो बड़वा में डाला था। उस समय में सुभाष भाई उप मुख्यमंत्री थे और मैंने उन्हें सुझाव दिया था कि इसको आप खरगोन में डालिए, ये बड़वा में सफल नहीं होगा क्योंकि कच्चा माल इसको इतनी पर्याप्त मात्रा में नहीं मिलेगा। उन्होंने कहा कच्चा माल कहीं से भी आ जाएगा। आखिर में स्थिति ये हुई कि वो बड़वा का एनकाफ फेल हो गया, बंद हो गया और आज तारीख में वो कबाड़ है।
बंद हो।
तो कोई भी चीज़ को यदि वास्तविक चिंतन किया जाना चाहिए। और एक उदाहरण और भी देना चाहूँगा कि जब कपास का रिसर्च सेंटर एक केंद्र से सैंक्शन हुआ था तो वो खरगोन में डलना था, उसको मंदसौर ले गए। मंदसौर में कपास का एक बॉन्ड नहीं होता, क्यों? क्योंकि कृषि मंत्री मध्यप्रदेश के मंदसौर के थे। तो ये जो राजनीति का यह जो स्वरूप है, यह विकृत स्वरूप है। इससे डेवलपमेंट नहीं होता, क्योंकि वो रिसर्च सेंटर कोई काम नहीं कर रहा है, क्योंकि जब पौधा ही नहीं है उनके पास और ज़मीन में कपास ही नहीं पैदा होता तो रिसर्च काहे की करेंगे। तो इसी प्रकार के जो निर्णय हैं वो मतलब जनता की जो चीज़ है वो भी ख़त्म हो गई, जनता का पैसा, टैक्स का पैसा वो भी नुकसान हो गया, और सिर्फ आपने ये कि मैं अपने क्षेत्र में ले आया खरगोन को पीछे रख के,
अपने लोगों को खुश करने के लिए
तो ये ये इस सोच से ऊपर उठ के खरगोन जिले के सभी विधायकों को आप खरगोन जिले में, खरगोन मुख्यालय में यदि कॉलेज को रखेंगे तो आपको पूरे जिले में, ये केंद्र में है, एक ऐसा बड़ा संयोग है कि एक भी तहसील इससे बहुत दूर नहीं है। पहले जब खेतिया मतलब बड़वानी जिला इसके साथ था, जब यहाँ से खेतिया अगर जाते थे तो डेढ़ सौ किलोमीटर, पौने दो सौ किलोमीटर होता था, लेकिन आज की तारीख में कोई भी सौ किलोमीटर से ऊपर नहीं है और सारी तहसीलों में हम अप्रोच बहुत आसान है। इस स्थिति में सबसे बेहतर यही है कि इसको जिला मुख्यालय पे होना चाहिए। इसके लिए जो प्रयास करना है उसके लिए मेरा एक सुझाव यह है कि किसी भी एक कंप्यूटर सेंटर पे हमको हमारा एक सेंटर बनाना चाहिए कि मान लो कि हमने टीआईटी कॉम्प्लेक्स में किसी को कंप्यूटर वालों को कह दिया और वो कोई भी पेपर हम लिखें तो उसकी पूरा रिकॉर्ड वहाँ पर रहे, और जिन जिन राजनेताओं के पेपर या लेटर हमारे को मिले जो हम केंद्र शासन और राज्य शासन को भेजें, उनके कॉपी भी उस कंप्यूटर में हमारे पास उपलब्ध रहे।
पूरा दस्तावेज हमारा
इस प्रकार से और एक मुख्यालय के नाम से वो चले। हम चाहे संघर्ष संघर्ष समिति बनाएं या ना बनाएं, लेकिन जन भावना यह है कि यहाँ पर ये भी कहें कि कई हॉस्पिटल हैं, तो अगर आवश्यकता पड़ती है ट्रेनिंग्स की तो चार नर्सिंग कॉलेज हैं, यानी इंफ्रास्ट्रक्चर इतना तैयार है कि सिर्फ आपको मेडिकल कॉलेज की बिल्डिंग बनाना है और बाकी पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार है खरगोन के लिए। इसलिए मेरा निवेदन ये रहेगा शासनों से, राज्य शासन और केंद्र शासन से, कि अब और इसमें राजनीति न करें। यदि आप इसमें राजनीति करेंगे तो शायद है कि इसका आपको खामियाजा भुगतना पड़ सकता है।
कैलाश जी, मैं आपसे ये भी पूछना चाहूँगा कि इसके लिए जो खरगोन शहर में संघर्ष समिति बनी है, इस समिति का जो भी अगला कदम है, जैसे आपने बताया कि उनको एक डिजिटल रिकॉर्ड रूम तैयार करना चाहिए, अपने जो भी दस्तावेज है उनका संकलन रखना चाहिए, सारे पत्रों को एक एक एकजाई करके रखना चाहिए ताकि समय आने पे वो शासन के सामने या जो भी संबंधित जिम्मेदार लोग हैं उनके सामने प्रस्तुत करें ताकि स्वीकृति की कार्रवाई में आसानी हो, कोई दिक्कत ना होने पाए। वर्तमान में जो आंदोलन यहाँ पे चल रहा है, अब इस इन चीज़ों को लेकर आपने जो विचार दिए, कहीं ना कहीं इनसे मिली जुली चीज़ें सामने आ रही है और आज आपने जो बताया उससे उस संघर्ष समिति को भी एक अच्छा विचार मिलेगा, एक दृढ़ विचार मिलेगा ताकि जिस पर वो चल करके बहुत सारे अच्छे काम कर पाएंगे। लेकिन खरगोन में हम ये देख रहे हैं कि जो जन आंदोलन खड़ा खड़ा हो रहा है उसमें सभी वर्ग के लोग तो आ रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ हिचकिचाहट सी है, क्या कोरोना के कारण है या और कोई दूसरा कारण है इसका? क्योंकि हमने देखा है कि अभी तक जितना भी डेवलपमेंट इस खरगोन के हाथ से छूट के गया है उसमें कहीं ना कहीं आम जनता का भी एक बड़ा रोल रहा है कि वो आगे नहीं आई।
ऐसा नहीं है, जनता निश्चित रूप से शत प्रतिशत यह चाहती है कि मेडिकल कॉलेज यहाँ आए, यहाँ खुले और यहाँ का विकास हो। जो व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं उसमें कई लोग कमेंट्स इसलिए नहीं करते हैं कि कहीं उसका प्रतिरोध होता है, कहीं कुछ शब्द हल्के लिखे जाते हैं, किसी को अपमानजनक लगता है, तो इसको आप मापदंड ना बनाएं। व्हाट्सएप ग्रुप में निश्चित रूप से ये एक माध्यम ज़रूर है, लेकिन यही एक आंदोलन का माध्यम ऐसा नहीं है। इसके साथ साथ हमको कागज़ की कार्रवाई, राजनीतिक कार्रवाई, ये दोनों हमको भी जारी रखना चाहिए। और इसके लिए जैसे परशुराम जी ने कहा कि मैं ये करूँगा, मेरा पूरा संगठन करेगा, निश्चित रूप से यदि ये करते हैं तो इनका संगठन बधाई का पात्र होगा।
हाँ, परशुराम जी, अभी कैलाश जी ने जैसे बताया कि इसको और सकारात्मक रूप से लेके आगे बढ़ना चाहिए। कई लोग इसलिए आगे नहीं आ रहे हैं कि बताया कि सोशल मीडिया पे कुछ उनके जो भी कमेंट्स होते हैं उसके जो प्रतिक्रिया होती है वो कभी-कभी अनुशासित नहीं होती है, जिसको लेकर के कुछ वर्ग ऐसा है जो कमेंट्स ना करके आत्मिक रूप से ही जुड़ा रहना पसंद करता है और समय आने पे वो सामने आता है। आप देखिए, खरगोन मेडिकल कॉलेज को लेकर के एक बहुत बड़ी चीज़ सामने आई है। मध्यप्रदेश में शायद मैंने अपने पत्रकारिता जीवन में ऐसा नहीं सुना कि कहीं भी मेडिकल कॉलेज की स्थापना होने वाली है और उस स्थापना को लेकर जो संघर्ष कर रहे हैं वो लोग देहदान की घोषणा करने लगे, क्योंकि मेडिकल कॉलेजेस को जो ह्यूमन बॉडीज़ हैं वो बहुत ज़रूरी होती है एजुकेशन के लिए। तो खरगोन ज़िले में, खरगोन शहर में अभी तक तीन चार लोग ऐसे हैं जिन्होंने कि अपनी बॉडी दान देने के लिए मृत्यु उपरांत बोल दिया है। तो आप देख सकते हैं कि कितनी मजबूत इच्छा शक्ति लेकर के आगे बढ़ रही है यहाँ की जनता। क्या ऐसे में जनप्रतिनिधि जो भी बैठे हैं वो चुने हुए हैं, पूर्व हैं, उनकी ये जिम्मेदारी नहीं बन जाती कि इस जनता के विश्वास को, इसकी जो, इसका जो एक एक तपस्या है उसका फल उनको मिले?
वास्तव में मेडिकल कॉलेज की उपलब्धि बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जाती है और आदमी को स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ अगर मेडिकल कॉलेज अपने यहाँ ज़िले में होता है तो बहुत लोगों को बहुत फ़ायदा होगा। कई नई ज़िंदगियों को बचाने के लिए मेडिकल कॉलेज होता है। सुपर स्पेशलिटी का जो इलाज आज हम खरगोन ज़िले में हमारे को नहीं मिल रहा है। मेरे को मालूम है, मेरे अस्पताल से आदिवासी मरीज़ जब आता है उसको हम कहते हैं कि भाई आपको हायर सेंटर जाना चाहिए, आप ठीक हो जाओगे। पर ऐसे गरीब बेचारे जिनको जाने का वहाँ साधन नहीं, उनके पास पैसा नहीं है, और वो कहता है कि भाई हमको छुट्टी कर दो, हम तो घर ले जाएंगे। अब वो पेशेंट जब घर जाता है तो इसका मतलब ही हम ये मान के चलते हैं कि पेशेंट का जीवन समाप्त हो रहा है।
हाँ सही है, उनके पास आयुष्मान, जी हाँ हाँ जी जी हाँ जी
जब मेरी आत्मा कलपती और मेरे को जब जिस दिन ये खुलने का आया, उस समय मैं भाजपा का जिला अध्यक्ष था, और जब महेश्वर का जैसे ही नाम आया तो मेरी बहुत आत्मा बहुत दुखी हुई। मैंने मेरे तय उस समय सब जगह से बार काउंसिल वालों ने मुझे, मैंने बात करी, मैंने उनसे लेटर लिया, जिलाध्यक्ष नाते मैंने मेरा संगठन का लेटर और हमारे सांसद जी का लेटर, सब लेटर लेके मैंने उस समय भी केंद्र की सरकार में हमारे स्वास्थ्य मंत्री के नाम से, प्रधानमंत्री जी के नाम से और तत्कालीन सरकार केंद्र के सरकार प्रदेश में कांग्रेस की सरकार थी और उनके मुख्यमंत्री तक सबको मैंने मेरे तरफ से पत्र भी लिखे थे। पर ये जो अब जो स्थिति है, आज जो स्थिति में इसमें अब हमको सामूहिक शक्ति के रूप में, क्योंकि अभी हमारे खरगोन ज़िले के सभी विधायक कांग्रेस के विधायक हैं, खरगोन ज़िले हमारे नगर के यहाँ के विधानसभा के रवि भाई जोशी विधायक हैं। हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि हमारे सांसद हमारे भारतीय जनता पार्टी के गजेंद्र जी पटेल हैं और प्रदेश में हमारी सरकार बन गई है और ये सरकार का और केंद्र की सरकार का मिला जुला प्रयास हम लोग, हमारी जिम्मेदारी बनेगी कि हम लोग ये जनहित में जो एक बड़ी योजना आई है, इस योजना का खरगोन जिले की जनता के ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाभ मिले। अब ये बिल्कुल स्पष्ट है कि महेश्वर और खरगोन में कितना अंतर है। 35 किलोमीटर यहाँ से महेश्वर है, अगर यहाँ सीरियस पेशेंट 35 किलोमीटर जाता है तो वो रास्ते में बचेगा कि नहीं बचेगा इसकी कोई गारंटी नहीं। अगर उस गंभीर मरीज को यहाँ पे मेडिकल कॉलेज के सुपर स्पेशलिटी, हाँ बहुत बड़ा, और हमारे 400 बेड का ऑलरेडी स्वीकृत अस्पताल है, सब सारा इंफ्रास्ट्रक्चर ज़मीन है।
पच, पचपन किलोमीटर हो जाता है, पचास से पचपन जी जी
मैंने कलेक्टर से उस समय बात हुई थी, क्या हमारे यहाँ ज़मीन नहीं है? तो उन्होंने कहा नहीं साहब ज़मीन तो है, हम 25 एकड़ ज़मीन हमारे खरगोन से लगी हुई है, बहुत सारी सरकारी ज़मीन वो भी दे सकते हैं। तो ज़मीन है हमारे पास, हमारे पास 400 बेड का हॉस्पिटल है, हमारे यहाँ खरगोन मुख्यालय। देखो एक सबसे बड़ा बड़ी बात है, जब कॉलेज मेडिकल कॉलेज खुलेगा तो यहाँ डॉक्टर्स लोग आएंगे, तो वो डॉक्टर्स जब आता है तो वो देखता है कि खरगोन जिला मुख्यालय मेरे को रहना मिलेगा, तो वो यहाँ पे उसको मेडिकल कॉलेज को ज्वाइन करेगा, क्योंकि उसको उसको मेडिकल में भी सेवाएं दे सकता है और वो निजी क्षेत्र में भी अपनी कुछ है।
हाँ जी हाँ, बहुत अच्छी चीज़ है आपने बताई, क्योंकि रिमो, रि, रिमोट एरिया के कारण चिकित्सक यहाँ आना पसंद नहीं करते हैं।
तो ये ये बहुत बड़ी बात है, यानी कि मेडिकल कॉलेज की सबसे बड़ी ये है कि आसपास उसके लिए एकेडमिक जो पढ़ाने वाले जो डॉक्टर्स अच्छे वो उनको मिलना चाहिए।
जी
तो ये जिला मुख्यालय पे ही हो सकता है ये। इसलिए ये जो राजनीति का शिकार हुआ है, हम सब लोगों की हमारी जिम्मेदारी, मैं स्वयं इस चीज़ के लिए मेरे जी जान से मैं प्रयास करके हमारी पार्टी के संगठन के हमारे सांसद, हमारे जो क्षेत्र के बाकी विधायक हैं, इन सब विधायकों का आप भगवानपुरा के विधायक केदार जी डावर की बात कर लो, जुमाजी सोलंकी भिकन का, उनके क्षेत्र के लोगों का जो यहाँ पे खरगोन जिला मुख्यालय पे मैं नर्सिंग कॉलेज चलाता हूँ ना, तो अधिकांश बच्चे जो हैं ये इसी क्षेत्र के। और कॉलेज हमारे यहाँ अस्पतालों में, प्राइवेट अस्पतालों में भी जो पेशेंट आते हैं अधिकांश ये ग्रामीण क्षेत्र के ही आते हैं। हमारा शहरी क्षेत्र का तो अधिकांश शिक्षित आदमी उसको मालूम है कि मेडिकल में कहाँ किसको कौन से डॉक्टर दिखाना चाहिए, पर ग्रामीण क्षेत्र का एक जो मजबूर गरीब जो जनता है उसके लिए ये बहुत बड़ी एक सुविधा है। इस सुविधा को हम हमारे क्षेत्र से खरगोन से नहीं जाएगी, इसको छीनने नहीं देंगे। छीनने का कोई प्रयास करेगा उसको मुंहतोड़ हम जवाब देंगे। और जनता की ताकत और जितने संघर्ष समिति जैसा आप कह रहे बन, बनी है, अगर नहीं बनी हो तो हम लोग उसमें अच्छे बड़े जो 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 जनप्रतिनिधि है उनको भी जोड़ना चाहिए, हमारे जैसे लोगों को भी जोड़ना चाहिए। हम लोग उसके लिए पूरी ताकत से ईमानदारी से प्रयास करेंगे। और वास्तव में हर आदमी पढ़ा लिखा समझदार आदमी अगर है, जनप्रतिनिधि है, उसको ये उसका दायित्व बनता है कि वो जिला मुख्यालय में ही ये मेडिकल कॉलेज खुलना चाहिए और ये खुलेगा। यहाँ पर हमारा पूरा प्रयास, सामूहिक प्रयास होगा। इसमें सभी लोग, सामाजिक लोग जैसे कैलाश भाई जैसे लोग और बाकी समाज से जुड़े हुए लोग और जनप्रतिनिधि जितने हैं वो सब लोग इस चीज़ को लिए समझते हैं। उनके मन में भी है कि जिला मुख्यालय भी खुलना चाहिए। हमारे सांसद जी ने जैसे जिस प्रकार से अभी बीच में भ्रम की स्थिति है भाई, स्थिति पैदा हुई और उन्होंने जो क्लियर कहा, उन्होंने कहा है, उनकी जो बात है वो बात को भी हम विश्वास करके उनका भी सहयोग हम लेंगे और ये मेडिकल कॉलेज खरगोन में खुलने के लिए पूरी ताकत के साथ में हम लोग प्रयास करेंगे।
ये खरगोन शहर की जिला मुख्यालय की जनता के लिए और इस खरगोन जिले की जनता के लिए बहुत ही एक अच्छा एक यहाँ पे एक ऐलान किया है, घोषणा की है परशुराम जी चौहान ने कि इस मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर जो रुकावटें आएंगी वो उनको दूर करेंगे और अगर जो भी इसका कोई रुकावट आती है तो उसका समय आने पे मुंह तोड़ जवाब भी दिया जाएगा। तो आप ये मान लीजिए कि इस क्षेत्र के जो जनप्रतिनिधि हैं, जो राजनीतिक संगठन के भी लोग हैं, वो सभी एक राय हैं कि खरगोन जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज खुलना ही चाहिए। लेकिन कैलाश जी, सिर्फ एक छोटी सी बात जो सामने आती है कि अभी तक ये जो जैसे भारत भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस, ये दो मुख्य राजनीतिक दल हैं मध्यप्रदेश में, हर क्षेत्र में इनका दोनों का वर्चस्व है और बराबर की इनकी लड़ाई रहती है। मेडिकल कॉलेज स्थापना को लेकर के बयान कांग्रेस के मंच से अलग जारी हो रहे हैं, भाजपा के मंच से अलग जारी हो रहे हैं। एक माइक कांग्रेस के पास है, एक भाजपा के पास है। विरोधाभासी बयान नहीं है, समानांतर बयान ही है, दोनों पक्ष में है कि जिला मुख्यालय पे मेडिकल कॉलेज खुले, लेकिन फिर भी कुछ दूरियां हैं। वो दो मंच अगर एक मंच हो जाए तो इस जनता को भी, इस जनता का भी उनको पूरा सहयोग मिलेगा, क्योंकि यहाँ की जनता पूरी तरह से, यहाँ के लोग पूरी तरह से इस चीज़ को लेकर दृढ़ संकल्पित हैं कि मेडिकल कॉलेज जिला मुख्यालय पर ही खुलना चाहिए। जब जन समुदाय एकजुट हो रहा है तो फिर ये राजनीतिक दल के लोगों को एक मंच पे आके और एक आह्वान करने में क्या हिचक हो रही है?
देखिए, ये तो राजनीति की पहली जो अध्याय है, वो पहला अध्याय जो भी आदमी राजनीति में आता है तो सबसे पहली चीज़ होती है श्रेय, और जिसको श्रेय मिलेगा उसकी जीतने की संभावना बढ़ जाती है। मात्र यही एक कारण होता है जिससे कि यह चाहते हुए कि दोनों को इंदौर जाना है, लेकिन अलग-अलग गाड़ी में जाएंगे, वो एक गाड़ी में नहीं बैठेंगे। लेकिन यह विषय ऐसा नहीं है। <clears throat> मेरा दोनों से ये निवेदन है कि आप इस काम को संयुक्त रूप से करें, जन भावना के साथ करें, पूरी जनता आपके साथ है, आप जैसा कहेंगे वैसा करेंगे।
जन भावना भी यही।
कोई आपको जो समिति आप बनाएंगे उसके अंदर आप सभी विधायकों को, सांसद को और जो भी दोनों पार्टी के प्रमुख लोग हैं, उसमें संख्या का कोई कारण ही नहीं है, वो एक हज़ार हो सकती है, दो हज़ार हो सकती है।
कितने बोल
इसलिए इस चीज़ को कि उस संघर्ष समिति के अंदर हमको इसको नहीं लेना या उसको नहीं लेना, इस प्रकार की भावना को छोड़कर हमको सिर्फ एक लक्ष्य कि खरगोन मुख्यालय में मेडिकल कॉलेज होना ही चाहिए। उसके लिए जो जो भी बाधा आए केंद्र शासन से या राज्य शासन से, उसको दोनों मिलकर दूर करें। जनता का सहयोग दोनों पार्टी के साथ वर्तमान में तो है।
हाँ, कैलाश जी, आपने बहुत ही सही बात कही कि जन भावनाओं को देखते हुए सभी राजनीतिक दल के जनप्रतिनिधियों को एक मंच पे आना चाहिए और इस, इस मांग का नेतृत्व करना चाहिए। समय आने पे जन भावना उनको सहयोग भी देगी, जिसके जिसके जैसे काम है उसको वैसा फल मिलना ही मिलना है, वो चाहे राजनीतिक क्षेत्र हो चाहे कोई नैतिक क्षेत्र हो। लेकिन अभी थोड़ी सी यही कमी रह गई है। लेकिन SW24 news के मंच पर मेडिकल कॉलेज स्थापना को लेकर अभी जितने भी लोग आए हैं उसमें पत्रकार, वरिष्ठ पत्रकार मनोज रघुवंशी हैं, पूर्व भाजपा जिला अध्यक्ष रंजीत डंडीर जी हैं, पूर्व भाजपा नेत्री शालिनी रतोरिया जी हैं, विजयलक्ष्मी सावले जी हैं, परस पूर्व विधायक परसराम डंडीर हैं, पूर्व विधायक बाबूलाल महाजन हैं, ऐसी कई अपने पूर्णा ठाकुर जी हैं, कांग्रेस के शहर अध्यक्ष हैं, ऐसी कई शख्सियतें यहाँ पर आई हैं जिन्होंने यहाँ पर SW24 के मंच पर बैठकर ये स्वीकार किया है कि हम एक हैं और खरगोन मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर हम एक रहेंगे, एकजुट होकर आ, आगे बढ़ेंगे। इसमें कोई राजनीतिक रंग न चढ़कर सिर्फ एक संघर्ष समिति के रूप में ही सामने आएगा। और संघर्ष समिति में जो लोग हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, बुद्धिजीवी हैं, वो सब इसी सोच को लेकर के आगे बढ़ भी रहे हैं। कैलाश जी, समय आने पर यह भी हो सकता है कि इस संघर्ष समिति में आपको भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाना पड़े, तो क्या आप इसके लिए तैयार हैं?
मैं खरगोन के लिए जब जैसी आवश्यकता पड़ी वैसा मैंने किया है।
खरगोन का व्यापारी वर्ग एक बहुत बड़ी शक्ति है, एक बहुत बड़ा संगठन है। अगर उसका सहयोग इस संघर्ष समिति को मिलता है, चेम्बर ऑफ कॉमर्स का सहयोग मिलता है, तो निस्संदेह इसकी शक्ति में बहुत बढ़ोतरी होगी और एक बड़ा दबाव बना सकेंगे इस चीज़ को लेकर।
निश्चित रूप से चेम्बर ऑफ कॉमर्स और सारी इंडस्ट्री इस संघर्ष समिति के साथ रहेगी और इसके लिए जो जो भी आवश्यक होगा वो सब किया जा सकेगा। इसके लिए वो कभी ये ना समझें कि वो अकेले हैं, पूरा खरगोन इस समिति के साथ में है।
आपके इस जवाब से आज संघर्ष समिति और जो सब स्वप्न देख रहे हैं, जिन्होंने एक संकल्प लिया है खरगोन मेडिकल कॉलेज की स्थापना के जिला मुख्यालय पर, उनको निसंदेह बहुत शांति मिली होगी। और परसराम जी, मैं आपसे भी ये जानना चाहूँगा कि आप मेडिकल जो शिक्षा है उससे भी जुड़े हैं, डायरेक्टर हैं आप एक नर्सिंग कॉलेज के, और आप एक हॉस्पिटल भी संचालित कर रहे हैं, उसके भी डायरेक्टर हैं। तो हॉस्पिटल जो खरगोन में एसोसिएशन है डिस्ट्रिक्ट में, और जो एजुकेशनल जो मेडिकल एजुकेशन को लेकर के दायरा है उसमें भी आपका पूरी तरह से हस्तक्षेप है। मैं मैं ये मैं सुनना चाहता हूँ आपसे कि क्या ये लोग भी पूरी तरह से इस चीज़ को लेकर के, इस मांग को लेकर के संघर्ष समिति की सोच के साथ ही जुड़े हुए हैं?
बिल्कुल, सब जन जुड़े हैं और जुड़ना भी चाहिए और समझते भी सब। डॉक्टर्स जितने हैं खरगोन के, रिटायर्ड सी एम ओ, अपन सी एम एच ओ की बात करें, डॉक्टर रमेश नीमा है, और जितने भी हम लोग हैं, हम लोग जब डॉक्टर के बीच में बैठते भी हैं तो वो तो हंसते हैं। मतलब जो समझदार डॉक्टर लोग हैं ना, उन्होंने ये जो फैसला हुआ था मैसूर का, उन्होंने मेरे को उस समय कहा कि ये देखो कि ये राजनीति कैसी हो रही है। तो वास्तव में सभी लोग और सब जनप्रतिनिधि लोग भी, हम लोग भी, मैं स्वयं, मेरे को जब ये मालूम पड़ा कि ऐसा चल रहा है और ऐसी ऐसी भ्रम की स्थिति जब पैदा हुई थी, तो मेरे को तो बिल्कुल निसंकोच निसंकोच ये था कि ये ऐसा कुछ भी नहीं होगा। और जिला मुख्यालय पे अगर ये रुकावट आई है तो इसको रुकावट को हम सब लोग मिलकर, और भारतीय जनता पार्टी, देखो ये तो ऐसा है कि अगर हम लोग हमारी हम लोग यहाँ के निवासी है और हम इस ज़िले के जनता से जुड़े हुए हैं, जनप्रतिनिधि के नाते हम लोग काम करते हैं। अगर हम इस प्रकार का गलत निर्णय को अगर साथ देते हैं और हम कुछ करते नहीं है तो उसका भी फल हमको मिला। अगर हम अगर इस संघर्ष में शामिल होंगे तो हमको हमारे खुद के लिए भी और हमारे संगठन के लिए भी अच्छी चीज़ होगी। और मैं ऐसा मानता हूँ, मैं व्यक्तिगत तौर पर इस संघर्ष के मैं पूरी ताकत के साथ में मैं लगने को तैयार हूँ। मेरे संगठन में मेरे जितने वरिष्ठ नेता है, हमारी संगठन में हमारे प्रदेश के नेतृत्व है, उनके बीच में जाकर उनके सामने हम हाथ जोड़कर प्रार्थना करेंगे और इस मेडिकल कॉलेज को यहाँ पर खुलने के लिए पूरी ताकत के साथ में लड़ेंगे। और लड़ेंगे क्या, हम जीतेंगे। जिस प्रकार से मेडिकल स्वास्थ्य में अगर एक संसदीय क्षेत्र में एक जिला मुख्यालय है, खरगोन संसदीय क्षेत्र ही खरगोन कहलाता है, खरगोन लोकसभा क्षेत्र कहलाता है, और ये जिला मुख्यालय इसलिए यहीं पर खुलना चाहिए और यहीं पर खोलेंगे। और हम इस संघर्ष में पूरी ताकत के साथ में आपके साथ में हैं। जो भी संघर्ष समिति बने उसमें अगर हमको नहीं भी ले तो भी हम हमारी आत्मा के साथ उस संघर्ष समिति में जुड़कर काम करेंगे और जो जैसा व्यक्तिगत तौर पर और संगठन की दृष्टि से जो प्रयास होंगे पूरे हम करेंगे और हमको मेडिकल कॉलेज खरगोन में लाना है, इस भावना के साथ हम सब लोग आपके साथ में जुड़े हैं।
आज के कार्यक्रम में सबसे महत्वपूर्ण जो बात निकल के आई कि आज जो शख्सियत हमारे बीच इस कार्यक्रम में मौजूद हैं, उन्होंने अपना पूरा सहयोग मेडिकल कॉलेज स्थापना में लगी संघर्ष समिति को दिया है। Chamber of commerce medical education की जितनी इकाइयाँ हैं, यहाँ के जितने पूर्व चिकित्सक हैं, जितने यहाँ पर निजी हॉस्पिटल्स हैं, वो सभी एक राय होकर के खरगोन शहर में मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर संघर्ष समिति की राय से एक जो एक मत हैं। और ये संघर्ष समिति के लिए भी एक बहुत बड़ा उपहार है। आज के इस कार्यक्रम में एक बहुत बड़ी शक्ति आज उनको मिली है ताकि वो संघर्ष के बढ़ रहे कदमों को और तेज़ी से आगे बढ़ाएं। लेकिन साथ ही हमारे बीच उपस्थित चेम्बर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष और हमारे पूर्व जिलाध्यक्ष भाजपा परसराम जी चौहान ने ये उनको राय भी दी है कि जब आप आगे बढ़ें तो आपके पास हथियार मजबूत होना चाहिए, यानी आपका जो भी दस्तावेजी का, का कागज़ है, जो आपका रिकॉर्ड है, वो आपके पास व्यवस्थित रूप से हो, वो आपके पास हार्ड कॉपी में भी हो, वो आपके पास एक डिजिटल संस्करण भी हो। ये बहुत सी छोटी छोटी चीज़ें हैं और लेकिन काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं ताकि हमको इसकी अनुमति लेने में ज़्यादा समय न लगे। साथ ही हमको इस कार्यक्रम में ये भी बताया गया चौहान जी के द्वारा कि वो स्वयं मुख्यमंत्री से भी इस बारे में चर्चा करेंगे। उन्होंने स्थानीय जो जिला भाजपा अध्यक्ष हैं उनसे भी चर्चा करी, संगठन में भी चर्चा करी। यही कांग्रेस को भी चाहिए कि वो अपने संगठन में भी चर्चा करें। जब दोनों ये संगठन एक साथ होंगे तो एक बड़ी बड़ी शक्ति खड़ी होगी और उसके साथ खरगोन शहर की, खरगोन जिला मुख्यालय की जनता भी साथ में है, यहाँ का व्यापारी वर्ग साथ में, यहाँ का चिकित्सा वर्ग साथ में, यहाँ का बुद्धिजीवी वर्ग साथ में, यहाँ के दूसरे जो इंस्टीट्यूशन है वो सारे साथ में हैं। इस स्थिति में एक बड़ा बड़ी शक्ति हमारे पास है, लेकिन ज़रूरत ये है कि हम एक मत होकर के, अनुशासित होकर के इस आंदोलन को आगे बढ़ाएं। और आज हमारे बीच उपस्थित दोनों हमारे अतिथियों ने यह विश्वास दिलाया है कि किसी भी हालत में खरगोन जिला मुख्यालय से मेडिकल कॉलेज छूट नहीं पाएगा। आज के इस कार्यक्रम में उपस्थित हमारे दोनों अतिथियों का हम धन्यवाद देते हैं। अगले कार्यक्रम में हम प्रयास करेंगे कि भारतीय जनता पार्टी के स्थानीय सांसद गजेंद्र सिंह चौहान, स्थानीय विधायक रवि जोशी खरगोन को हम SW 24 के मंच पर लाएं और आम जनता के सवाल हम उनसे पूछें। अगर वो एक ही जाजम पर बैठकर, एक ही मंच पर बैठकर जनता के सवालों का जवाब देते हैं तो निसंदेह इससे एक अच्छा मैसेज जाएगा आम जनता के बीच और जो जन भावनाएं तैयार हो रही हैं उनको भी सुकून मिलेगा, शक्ति मिलेगी। ये कार्यक्रम यूं ही जारी रहेगा। अगले कार्यक्रम में हम फिर कुछ और शख्सियतों के साथ आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।
नेताजी हाजिर हो।
नेताजी हाजिर हो। नेताजी हाजिर हो।